आधा कप चावल एक गिलास दूध से हम बनाएँगे रबड़ी जैसी एक किलो kheer. Hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. So guys, आज मैं फिर से आपके लिए बहुत अच्छी रेसिपी लेके आई हूँ, तो प्लीज़ गाइस बिल्कुल भी स्किप मत करना, फुल वॉच करना और बहुत अच्छी लगने वाली है, बहुत हेल्पफुल भी होने वाली है, जो कि हम आधे कप चावल और एक गिलास दूध से रबड़ी जैसी एक किलो खीर बनाने वाले हैं। तो चलिए गाइस करते हैं हम वीडियो स्टार्ट। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने आधा कप चावल ले लिया था और वो मैंने भिगो लिए थे, तीन चार घंटे के लिए भिगो लिए थे। तो ये देखिए इस तरीके से हमारे चावल भीग चुके हैं। ये देखिए मैंने अच्छे से वॉश करके इनको पानी में रख दिया था। तो ये देखिए कितने अच्छे से भीग चुके हैं। अब हम इनको एक भगोने में करेंगे। सो गाइज़ यहाँ पे भगोना ले लिया है। जो हमारे चावल थे ना, वो चावल मैं इसमें डाल दूँगी। तो ये देखिए मैं इसमें डाल देती हूँ सारे चावल। ये देखिए तो सारे चावल अच्छे से इसको निकाल के भगोने में हम डाल देते हैं। सारे चावल हमने इसमें डाल दिए हैं। अब हम डालेंगे एक गिलास पानी। तो मैंने एक गिलास पानी ले लिया है और इसमें डाल देती हूँ और इसको घुमा देंगे अच्छे से। तो ये चावल आसपास लग रहे हैं वो भी इसमें इकट्ठा हो गए, नीचे हो जाएँगे। अब चलते हैं हम गैस की तरफ। तो यहाँ मैंने गैस पे रख दिया है ये भगोना और इसको लो फ्लेम पे हम अच्छे से इनको पका लेंगे अपने चावल को। सो गाइस चावल अच्छे से बॉईल हो गए हैं। ये देखिए कितने अच्छे से इसमें खदके लग रहे हैं और मैं आपको अपने हाथ से दिखाती हूँ कि चावल हमारे पक चुके हैं या नहीं। तो ये देखिए गर्म बहुत हो रहे थे। तो ये देखिए मैं इनको दबा के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए तो हमारे चावल अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इनका ना पानी तब तक इसको हम इस पर गैस पे रखे रहने देंगे जब तक इसमें ये जो पानी है ना सारा सूख ना जाए। और मैं इसको एक चमचे की मदद से ना इसको अच्छे से मैश कर लूँगी ताकि हमारे जो चावल है ना अच्छे से घुट जाएँ। तो इसको हम पानी सोख लेते हैं पहले इसका। इतने हमारा पानी सूखेगा तो यहाँ हमने कर ली थी ड्राई फ्रूट की तैयारी। तो यहाँ मैंने मखाने छोटे छोटे पीस कर लिए थे, बादाम के भी कर लिए थे, काजू कर लिए थे और यहाँ किशमिश ले ली थी और जो इलायची है ना इसको अच्छे से कूट लिया था। तो हमारे सारे मेवा अच्छे से रेडी हो चुके हैं। तो गाइज़ इसको हम अब साइड में रखेंगे। अब हम करें, करेंगे जो मलाई हम ले लेंगे कटोरी में और कटोरी में जो मलाई ली है वो उसको अच्छे से हम फेंट लेंगे। तो देखिए चम्मच की मदद से मैं इसको अच्छे से फेंट लूँगी। ये देखिए इस तरीके से, इसमें बिल्कुल भी वो ना हो, लम्स ना हो, अच्छे से इसको अच्छे से हम फेंट लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से मैं इसको अच्छे से फेंट लूँगी। सो गाइज़ आपको मैं एक बात बता दूँगी कि मैंने मलाई क्यों ली है। तो मलाई इसलिए ली है क्योंकि हमें ये खीर में डालनी है ताकि हमारा जो टेस्ट है ना खीर का वो रबड़ी की तरह आने वाला है। तो हमारी रबड़ी भी फेल होने वाली है हमारे खीर के आगे। तो इसलिए हमने ये मलाई यूज़ की है यहाँ पे और इसको अच्छे से हम फेंट लेते हैं। सो गाइज़ मलाई का अच्छे से पेस्ट बन चुका है। ये देखिए बहुत अच्छे से हमारी फिट चुकी है, ये देखिए। और इससे हमारी जो खीर है वो बहुत अच्छे से गाढ़ी भी बनेगी, बहुत यमी और बहुत टेस्टी बनने वाली है। तो अब चलते हैं हम अपने चावल की तरफ। तो यहाँ पे हमारा पानी सूख चुका है, ये देखिए चावल ने अच्छे से पानी सोख लिया है और एकदम से ये जो हमारे चावल थे ना अच्छे से ये बहुत अच्छे से गल चुके हैं। ये देखिए मैं इसको चला के भी आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए अब हम लेंगे एक गिलास दूध।
तो ये देखिए, एक गिलास दूध ले लिया और मैं यहाँ पे एक गिलास दूध डाल देती हूँ। ये देखिए, और गिलास दूध डालने के बाद मैं इसको अच्छे से चावल को मिला दूँगी ताकि हमारा दूध में अच्छे से ये एब्जॉर्ब कर ले चावल और इसको अच्छे से मैश कर देंगे चमचा की मदद से। ये देखिए, मैं अच्छे से इसको मिला लेती हूँ और इस तरीके से करेंगे ताकि हमारे चावल और अच्छे से इसमें मिल जाएँ। तो ये देखिए, इस तरीके से हम कर देते हैं। दूध और चावल अच्छे से मिक्स हो चुके हैं तो अब हम यहाँ डालेंगे चीनी। तो आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जैसे भी आप खाओ। मैंने यहाँ पे चार चम्मच डाल दी थी तो ये देखिए चार चम्मच डाल दूँगी, गिन के डाली थी। ये देखिए चार चम्मच मैंने डाल दी हैं। आप अपने अकॉर्डिंग के हिसाब से जैसे भी आप खाओ, मीठा तेज़ या कम, उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। तो ये देखिए इसको अच्छे से हम चला लेंगे। देखिए अब इसको हम अच्छे से बॉईल होने देंगे। सो गाइज़ हमारी खीर देखिए कितना अच्छे से उबाल आ रहा है हमारे खीर में। ये देखिए बहुत अच्छे से उबल चुकी है हमारी खीर। तो यहाँ पे मैंने जो मलाई फेंटी थी ना, वो मैं इसमें डाल दूँगी। तो ये अच्छे से गाढ़ी हो जाएगी, एकदम रबड़ी का टेस्ट आने वाला है। तो ये देखिए मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो ये देखिए मैं इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो चावल और दूध में अच्छे से ये मलाई मिक्स हो जाएगी। तो ये देखिए इस तरीके से मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ और इसको फिर से अच्छे से बॉईल होने के लिए रख देते हैं। तो यहाँ देखिए बॉईल हो हो गई है। तो अब हम यहाँ डालेंगे ड्राई फ्रूट जो हमने कट किए थे ना तो वो हम डाल देंगे ड्राई फ्रूट। तो देखिए मैं इसमें डाल देती हूँ। तो पहले जो मैंने इलायची कूटी थी ना, वो डाल दूँगी इसमें। ये देखिए इलायची डाल दी है। तो इसको मिक्स कर लेंगे इलायची को ताकि इसकी खुशबू अच्छे से आ जाए। तो इलायची की तो खुशबू बहुत अच्छे से आ जाती है और टेस्टी लगती है खीर में तो। तो इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। अब डालेंगे हम मखाने, तो सारे मखाने भी डाल दूँगी मैं इसमें। और डाल देंगे हम यहाँ पे बादाम और काजू किशमिश, ये भी डाल देंगे हम। काजू भी डाल देते हैं, किशमिश भी डाल देते हैं। तो ये देखिए किशमिश भी हमने डाल दी है। और इनको अच्छे से हम इसको अब चमचे की मदद से अच्छे से इसको चला लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से सारे मेवा को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए तो गाइस मेवा डालने के बाद फिर से हम इसको अच्छे से बॉईल होने देंगे थोड़ी देर के लिए। दो मिनट ही बॉईल होने देंगे क्योंकि हमारी खीर तो अच्छे से पक चुकी है। तो गाइस दो मिनट हो चुके हैं और ये देखिए हमारी खीर हो गई है रेडी। और देखिए कितने अच्छे से बिल्कुल एकदम रबड़ी की उसमें आ गई है, फॉर्म में आ गई है। जैसे रबड़ी होती है ना उस फॉर्म में आ गई है। देखो कितनी गाढ़ी हो गई है और देखने में भी बहुत यमी लग रही है, बहुत टेस्टी लग रही है। तो गाइज़ अब हम इसको एक डोंगे में सर्व कर लेते हैं। तो गाइस देखिए मैंने यहाँ एक डोंगे में सर्व कर लिए और गाइस देखिए देखने में आपको यम्मी लग रही होगी, जीभ पे पानी आ ही गया होगा। तो वाकई में गाइस बहुत यम्मी बहुत टेस्टी बनी थी। अभी मैं आपको चम्मच की मदद से दिखाती हूँ इसको। ये देखिए तो है ना रबड़ी भी फेल हो गई ना इसके आगे। तो गाइस देखिए और हमारी एक किलो पूरी वज़न तोल लिया मैंने, तो एक किलो ही बनी है हमारी खीर। तो हमारा ये कटोरा बड़ा है, एक किलो का ही है, तो इसमें आ गई हमारी खीर। तो गाइज़ आप भी अपने घर में बनाना, अपने घर में आए हुए मेहमान को भी बना के खिलाना। बहुत ही यम्मी बहुत टेस्टी थी।
और आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आने वाली है, बहुत यम्मी टेस्टी लगने वाली है। तो प्लीज़ गाइस पर्सनली बता रही हूँ, एक बार मेरे कहने से इस खीर को ज़रूर बनाना। आप यकीन मानोगे आपके परिवार वाले भी ना रबड़ी खाना भूल जाएंगे, सच बता रही हूँ, आपसे यही खीर बनवा के खाएंगे। तो प्लीज़ गाइस ज़रूर बना के खिलाना और कमेंट करके ज़रूर बताना मुझे कि आपको हमारी बनाई हुई खीर कैसे लगी और कैसे नहीं लगी। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो गाइस आज की वीडियो आपको हमारी कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइस लाल बटन दबा के सब्सक्राइब ज़रूर करना, लाइक करना, कमेंट करके ज़रूर बताना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। फुल वॉच करने के लिए video thank you so much. मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye.